हेलो एवरीवन, welcome. और आज के इस वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग बात पे बात करने जा रहे हैं। आज हम लोग बात करेंगे एसेट मैनेजमेंट जो कंपनीज होती हैं उनके पास कौन-कौन सी होल्डिंग है और कौन-कौन से mutual fund वो लोग रन कर रहे हैं। तो बेसिकली हमारे पास, हमारे इंडिया में अभी तक पॉपुलर जो एसेट मैनेजमेंट कंपनीज है वो 42 registered popular asset management companies है जिनके पास 5000 से ज़्यादा mutual funds है। अब इस 5000 से ज़्यादा mutual fund में से सबसे अच्छा mutual fund आप लोग कैसे चूज़ करेंगे, ये बहुत बड़ा सा सवाल है। तो हम लोग अब इस सीरीज़ में डिस्कस करने जा रहे हैं एसेट मैनेजमेंट कंपनीज़ के लिए, और वो उस उन कंपनीज़ में से जो सबसे बेस्ट उनके पास जो mutual fund होगा, जो अच्छा रिटर्न दिया होगा और उनके मतलब हमारे सेक्टर को भी फिट बैठना चाहिए। तो ऐसे ही चीज़ें को एनालाइज करना पड़ता है आपके स्पेसिफिक यूज़ केस के ऊपर। अभी फ़िलहाल हम आपके आपसे आज जो बात करने जा रहे हैं एसेट मैनेजमेंट कंपनी का, वो है ICICI bank. Basically ICICI bank का खुद का एसेट मैनेजमेंट पोर्टफोलियो है और उनके जो mutual funds हैं उनके पास 94 से भी ज़्यादा mutual funds ऑन रिकॉर्ड मतलब लाइव हैं। उनमें से आप किसी भी mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं, पर कौन सा mutual fund कितना अच्छा रिटर्न देगा वो जानने वाली बात है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आईसीआईसीआई बैंक के पोर्टल पे ले चलते हैं और आईसीआईसीआई बैंक को के पोर्टफोलियो को दिखाते हैं कि कैसा वो स्ट्रेंथ में डिक्लेयर कर रहा है। तो अगर हम लोग इस एसेट प्रोविडेंट mutual fund के बारे में बात करें तो ये लीडिंग एसेट मैनेजमेंट कंपनी है इन द कंट्री एंड उसमें लाइक जो गैप है सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट का वो एक लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन को देख के बनाया गया है। और ये एसेट जॉइंट वेंचर है बेसिकली आईसीआईसीआई बैंक का और फाइनेंशियल सर्विस इंडिया के प्रोविडेंट पीएल पीएलसी को। तो ये leading pan Asia Africa focused provident growth को फोकस करता है और इनके पास बहुत अच्छा लाइक पोर्टफोलियो है जिन्हें मैनेज करते हैं। ये टोटल सिक्स लोकेशन पे अवेलेबल है और इनके पास जो एएमएस की जो ग्रोथ है वो सिक्स सिक्स लोगों से स्टार्ट किए थे। दो लोकेशन में पहले था और छः लोगों से इन्होंने स्टार्ट किया था और इनके पास आज के डेट में तीस तीन हज़ार से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व है इस कम इसमें इन आ, इस एसेट मैनेजमेंट में है। तो जो दो लोकेशन से एंड सिक्स एम्प्लॉयज़ से स्टार्ट किया गया था 1998 में, वो आज इसमें 3072 कम एम्प्लॉयज़ काम करते हैं और 350 लोकेशंस पे ये फिजिकली रूप में अवेलेबल हैं। तो ये है एक एसेट मैनेजमेंट। और अभी ये जो डेटा हम आपको बताएं, ये data as of thirty first January two thousand twenty four तक का है। तो ये था आईसीआईसीआई का एसेट मैनेजमेंट का पोर्टफोलियो। और अगर हम लोग बात करें तो इनके पास list of I mutual fund है, जैसे भारत 22, इसका अगर आप रिटर्न देखेंगे एक साल का तो वो 71% का रिटर्न है। अगर रिटायरमेंट फंड के रिटर्न के बारे में बात करें तो 58% के आसपास का फंड रिटर्न है, 44% का large cap and mid cap के आसपास का फंड है। और अगर वैल्यू डिस्कवरी फंड के बारे में बात करें तो 40 परसेंट के आसपास का फंड है। तो अगर हम लोग ट्वेंटी परसेंट से एबव की बात करें तो एक साल में इनके एट ऐसे फंड रहे हैं, एट फंड्स जिन्होंने ट्वेंटी परसेंट से एबव का रिटर्न दिया है, राइट। तो ये सबसे अच्छी बात है, मतलब एट फंड्स ने ट्वेंटी परसेंट से एबव का रिटर्न दिया है, ट्वेंटी परसेंट से एबव का। तो बेसिकली चलिए चलते हैं आप पहले फंड्स के तरफ एंड उसके बाद देखेंगे। पहले ICICI प्रोविडेंट भारत फंड को डायरेक्ट ग्रोथ को हम लोग एनालाइज करते हैं, जिसमें 71% का आप ग्रोथ देखेंगे, 71% का ग्रोथ है, सेवेंटी वन परसेंट का ग्रोथ है एक साल में, एंड थ्री थ्री इयर्स में ग्रोथ है फोर्टी परसेंट का, एंड फाइव इयर्स में ग्रोथ है ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास का, जो कि बहुत ज़्यादा होता है। मतलब ये ये एक्सेप्शनल ग्रोथ है, ये बहुत बहुत अच्छा ग्रोथ है। अगर मान लीजिए कि एक साल में कोई mutual fund seventy two percent का रिटर्न दे रहा है तो आपको इतना ज़्यादा भागने की, इतना ज़्यादा दिमाग लगाने का, इतना ज़्यादा एनालिसिस करने की ज़रूरत ही नहीं है। उस mutual fund में डालते जाइए, ऐश कीजिए, कोई टेंशन नहीं है। तो ये हमारा first Bharat twenty two F F direct growth fund है। उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर डायरेक्ट ग्रोथ फंड है, इसमें वन ईयर में सिक्सटी सिक्स परसेंट का, थ्री इयर्स में थर्टी एट परसेंट का और टू फाइव ईयर्स में twenty seven twenty nine twenty eight percent का पोर्टफोलियो में ग्रोथ मिला है। मतलब ये एनुअलाइज्ड ग्रोथ है, ये कंपाउंडेड ग्रोथ है। अगर थर्ड फंड की बात करें प्रोविडेंट मैन्युफैक्चरिंग फंड, तो इसमें एक साल में सिक्सटी नाइन परसेंट का, तीन साल में थर्टी वन परसेंट का और फाइव ईयर्स में ट्वेंटी सेवन परसेंट का ग्रोथ मिला है। तो ये आईसीआईसी के टॉप नोश पोर्टफोलियोज हैं, टॉप नोश फंड है। अगर उसके बाद अगर फोर्थ फंड की बात करें जो कि fund pure entity and plan and direct growth की बात करता है, retirement fund pure entity direct plan growth की बात करता है, तो 57 परसेंट का इसमें एक साल में ग्रोथ देखने को मिला है। 57 परसेंट का मतलब होता है कि अगर दो साल आप इस पोर्टफोलियो को होल्ड कर लेते हैं तो आपका पैसा डबल हो गया, डबल से भी ज़्यादा हो गया, मतलब ऑलमोस्ट फोर फिफ्टीन परसेंट ज़्यादा हो गया डबल से। तो अगर दैट टू उसमें फिर कंपाउंडिंग भी काम करता है तो वो वहाँ से आपको बहुत मज़ा मज़ेदार रिटर्न देखने को मिलेगा। तीन साल का रिटर्न देखें तो थर्टी वन परसेंट का और फाइव ईयर्स का रिटर्न देखें तो ट्वेंटी थ्री परसेंट का रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। Provident dividend yield equity fund के बारे में बात करें तो एक साल में फिफ्टी थ्री परसेंट का, तीन साल में थर्टी परसेंट का एंड फाइव ईयर्स में ट्वेंटी थ्री परसेंट का यील्ड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Indian Indian India opportunity direct fund की बात करें तो एक साल में फिफ्टी सिक्स फोर्टी सिक्स परसेंट का, तीन साल में थर्टी परसेंट का, फाइव ईयर्स में ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास का यील्ड देखने को मिल रहा है। तो ये जो हमने अभी शेयर, अभी हम आपके साथ mutual fund डिस्कस कर रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आईसीआईसी एसेट मैनेजमेंट कंपनी के बारे में बात हो रही है और इनका मतलब जॉइंट वेंचर है, राइट। आईसीआईसी एक अपना खुद का ब्रांड है एंड प्रूडेंशियल एक खुद का ब्रांड है। इनका कोलैबोरेशन होकर ये दोनों मिलकर एक एसेट कंपनी चला रहे हैं। तो बेसिकली ऐसे ये फर्स्ट एसेट कंपनी हम लोगों ने आज डिस्कस किया है और इसी तरीके से इंडिया में जितने भी एसेट कंपनीज हैं और उनके जितने भी बेस्ट टॉप mutual funds हैं वो हम सब आपके साथ शेयर करेंगे। ऐसे और वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, stay healthy, stay happy. और आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, like this video and share with others. हम ऐसे और वीडियोस आप तक लेके आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।